है नागरिकों को करोना के संक्रमन से बचाव के लिए जीला प्रिशासन कोई कसर नहीं छोड़ रहा है आपको बता दे कि कोविड-19 से बचाव के लिए प्रिशासन की भैतर परियांसों के चलते अब उपायुक्त निशान्त कुमार यादव ने एक और नई पहल कर नागरिकों को इस बिमारी से सुरक्षित रखने के लिए करनाल अर्बन में प्रती दिन घर-घर वित्रित होने वाले समाचार पत्रों में मास्क का पैकेट सनलगन कर पहुचाया है बतोर उपायुक्त यह सिलसिला अगले कुछ दिनों तक जारी रहेगा उपायुक्त के निर्देश पर सुमवार को अलसुभ है कलब मार्किट में ADC कार्याले के करमचारियों की उपस्थिती में प्रशासन की ओर से मास्क के करीब 3,000 लिफाफे समाचार पत्रों में डलवाए जो पाठकों तक पहुचाये गए परतेक लिफाफे में चार मास्क के साथ उपायुक्त की ओर से करनालवासियों के लिए लोगडाउन का पालन और इस बीमारी के बारे में नागरिकों को किसी भी तरह की अफवाहों से ब्रहमित ना होने की सलाह दी गई है और लिखा है कि इस बीमारी से ना डरे पूरा जिला प्रिशासन सभी सुक्स्विधाएं पहुचाने के लिए हर संफव परियतन कर रहा है दियो लेटर के दूसरे भाग में उपायुक्त ने नागरिकों के लिए साथ जरूरी बाते लिखी हैं इसमें समय समय पर साभून से हाथ दोना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, खांसते या छीकते इस वक्त नाक और मुहु को ढखना, सर्दी या फ्लू से संक्रमित लोगों के पास जाने से बचना, सभी गैर जरूरी समारों स्थगित करें तथा भीर में जाने से बचें घर पर रहें सुरक्षित रहें और घर से बाहर जाएं तो मास्क को अवश्य लगा कर जाएं वहीं उपायुक्त ने तमाम करना लवास्यों को आश्वस्त करते हुई उमीद की है कि जीला परशासन 24 घंटे कारे कर रहा है लेकिन नागरिक उपरोक्त जरूरी बातों का सही दंग से पालन करें तो सभी के सहयोग से करोना वाइरस बीमारी से जंग जीत लेंगे उपायुक्त निशान कुमार यादव ने बताया कि जीला में घर से बहार निकलने वाले सभी लोगों के लिए मास्क पहनना अनिवार्य किया गया है मास्क नहीं पहनना तो डणनी अपर आनकी फिशेश एपोट ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैं थैन्ने वाल आप जे बीडी बंकेट्स एंटर्प्राइब